हेलो नमस्कार, मैं हूँ देवाक्षी वासुदेव, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ AabhaOnlineAcademy में। आज के इस वीडियो में हम UGC NET JRF exam से संबंधित सेकेंड पेपर हिंदी साहित्य के SYLLABUS को डिस्कस करने वाले हैं। SYLLABUS को डिस्कस करते हुए हम प्रश्नों के स्वरूप को, पेपर की प्रकृति को समझते चलेंगे। साथ में ये भी जानेंगे कि किस यूनिट से किस टाइप के प्रश्न आते हैं और किस यूनिट का कितना वेटेज है। और हर एक यूनिट से संबंधित मैं आपको कुछ किताबों की सूची बताऊंगी। अगर आपने उसका अध्ययन अच्छे से ईमानदारी पूर्वक कर लिया तो हिंदी साहित्य से संबंधित आपका भारत भर में कोई भी एग्ज़ाम ऐसा नहीं है जो आप क्रैक नहीं कर पाएँ, चाहे वो आ, किसी स्टेट पीसीएस का ऑप्शनल ही क्यों ना हो, यूपीएससी का ऑप्शनल ही क्यों ना हो, टीजीटी, पीजीटी, असिस्टेंट प्रोफेसर, कोई किसी भी स्टेट का असिस्टेंट प्रोफेसर, केवीएस, हिंदी साहित्य से संबंधित कोई भी एग्ज़ाम आप आसानी से क्रैक कर सकते हैं अगर उन किताबों का अध्ययन अपने ईमानदारी पूर्वक कर लिया तो। इस वीडियो में हम सबसे पहले बात करेंगे हिंदी साहित्य के SYLLABUS से संबंधित, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, सभी जितने भी कैंडिडेट्स हैं सबको पता होगा कि UGC NET JRF का जो एग्ज़ाम होता है वो उसके पेपर को दो भागों में बांटा जाता है, paper one, paper two. Paper one सभी के लिए कॉमन होता है, पेपर टू हमारा मेन सब्जेक्ट होता है। जिस सब्जेक्ट से हमने पीजी किया हुआ होगा उसी से संबंधित हमारा पेपर टू होता है। जैसे कि पेपर वन में पचास प्रश्न होते हैं और हर एक प्रश्न दो नंबर का होता है, इस तरीके से सौ नंबर होते हैं। पेपर टू में सौ क्वेश्चंस होते हैं और यहाँ से हर एक क्वेश्चन दो, दो नंबर का होता है, इस तरीके से दो सौ नंबर। कुल मिला के हमें तीन घंटे मिलते हैं। और पेपर टू जो हमारा है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ये इसी के थ्रू हमारा कैरियर बनेगा। अगर इसमें हम अपनी बहुत अच्छी पकड़ रख पाते हैं तो ये हमारे लिए बहुत बढ़िया है। सबसे पहले हम इस UGC NET JRF का जो पेपर है वो ये 2023 के लिए SYLLABUS है। वैसे हमेशा SYLLABUS कभी-कभी चेंज होता है, लेकिन फ़िलहाल जो ये SYLLABUS है, पैटर्न है, इसी पे है। इसमें जो ये SYLLABUS है हिंदी का, इसको 10 यूनिट्स में बांटा गया है, टोटल 10 यूनिट्स में। हर एक यूनिट से प्रश्न आते हैं और मैं बताऊंगी कि हर एक यूनिट उतना ही महत्वपूर्ण है, लेकिन साथ में एग्जाम की दृष्टि से मैं आपको बताते चलूँगी कि कौन सा यूनिट कितना इम्पोर्टेंट है। जितना मैंने इस एग्ज़ाम को अभी तक समझा है उसके हिसाब से मैं आपको बता सकती हूँ कि ये जो हमारा SYLLABUS है जो दिया हुआ है एज इट इज़, जो भी हमारा SYLLABUS है एज इट इज़ जैसे दिया हुआ है, कोई नाम हो गया या फिर हम समझ लें कि हमें क्या-क्या पढ़ना है, हमें हमें बस याद हो जाए कि हाँ हमारे SYLLABUS में क्या-क्या है, कौन-कौन सी रचनाएं हैं पढ़नी है, वहीं से हमारा बीस प्रश्न आ जाता है। पंद्रह से बीस प्रश्न ऐसे बस डायरेक्ट ऐसे SYLLABUS से ही आ जाता है, जो भी SYLLABUS में दिया हुआ है एज इट इज़ यहीं से आ जाता है। मैं बताऊंगी कि प्रश्नों का स्वरूप कैसा होता है और किस टाइप के प्रश्न आते हैं।
यहाँ सबसे पहले हिंदी भाषा और उसका विकास, यहाँ इससे संबंधित में बहुत अच्छी एक किताब आती है इससे रिलेटेड, इस यूनिट से रिलेटेड दो किताबें मैं आपको बताऊंगी। फ़िलहाल मैं इस टॉपिक पे बात कर लूँ तो इसका वेटेज है पाँच से छः क्वेश्चन। ये जो पूरा एक यूनिट है हिंदी भाषा और उसका विकास, ये इससे रिलेटेड पाँच से छः क्वेश्चन हर साल आने ही आने हैं। हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर प्राचीन आर्य भाषाएं जैसे लौकिक संस्कृत, वैदिक संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, वर्तमान में हिंदी की स्थिति कैसी है, कब कैसे स्वरूप में हिंदी ढलती चली आई और कब कौन सी बोली सबसे ज़्यादा प्रासंगिक रही हिंदी की, जैसे कि ब्रज बोली हो गया, राजस्थानी बोली, वैसा बहुत सारी उसमें बोलियां हैं। तो उससे रिलेटेड सभी आपको पढ़ना है। अर्धमागधी, मागधी, अपभ्रंश और उसकी विशेषताएं, भ्रंश और हट पुरानी हिंदी का संबंध। और सबसे बड़ी बात इसमें एक और चीज़ है जो इसमें हिंदी का भौगोलिक विस्तार, एक और चीज़ मैं आपको ऐड करना चाहूँ इसमें, जैसे कि जितने भी भाषा परिवार होते हैं पूरे पूरी दुनिया में, ठीक है, तो भाषा परिवार से संबंधित हर साल प्रश्न पूछे जा रहे हैं। इधर तीन चार साल का पेपर आप उठा के देखेंगे तो भाषा संबंधित जैसे कि पूरे पूरी दुनिया में लगभग दस से पंद्रह प्रमुख भाषा परिवार हैं। उसमें से हर साल ऐसे होता है ना कि चार पांच भाषाओं के नाम दे दिए जाएंगे और वहाँ से पूछा जाएगा आपका कि कौन से ऐसा कौन ऐसी भाषा है जो किसी एक भाषा परिवार से संबंधित नहीं है, जैसे कि हामी सामी भाषा परिवार, द्रविड़ीय भाषा परिवार, भारतीय भारोपीय भाषा परिवार, बुशमैनी भाषा परिवार, बहुत सारी भाषा परिवार आते हैं। तो उससे रिलेटेड तीन चार इधर ऑप्शन में दे दिया जाता है लैंग्वेज और पूछा जाता है कि ये कौन से भाषा परिवार से संबंधित नहीं है, इस टाइप के। तो इसमें वो नहीं दिया गया है, लेकिन आपको वो पढ़ना चाहिए और हर साल उससे एक क्वेश्चन आता है, एक या दो, किसी दो भी शिफ्ट में अगर एग्जाम हो रहा है तो दोनों शिफ्टों में पूछा जाता है, लेकिन आता है। तो आप भाषा परिवार को ज़रूर पढ़ के जाएँ। उसके साथ ही यहाँ पे हिंदी और उसकी बोलियाँ, खड़ी बोली, ब्रज, ये सब चीज़ पढ़ना पड़ता है। और व्याकरण से रिलेटेड दो तीन प्रश्न आते हैं। कुल मिला के इस पूरे यूनिट से मैंने बताया आपको पाँच से छः प्रश्न आते हैं। इसमें हिंदी के हिंदी की रूप रचना, लिंग, वचन, कारक, इसमें से पूरे व्याकरण का जो पोर्शन होता है उसमें से एक या दो क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद लिपि, लिपि जो है ये इससे हर साल प्रश्न नहीं आता है, लेकिन चूँकि हमारी एक भाषा जो है बहुत महत्वपूर्ण हमारे लिए हो जाती है, तो उसके लिए आपको लिपि पढ़ना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप लिपि ज़रूर पढ़ें। हम कभी-कभी पूछ लिया जाता है, लेकिन ये इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। फिर हिंदी की संवैधानिक स्थिति, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इससे प्रश्न आते ही आते हैं, हर साल गिन के आते हैं। और राष्ट्रभाषा, राजभाषा और संपर्क भाषा, संचार और हिंदी जो है बोली, मानक भाषा, ये सारी चीज़ें हमेशा आती रहती है हर साल। ये माध्यम और हिंदी कंप्यूटर, इससे उतना प्रश्न मैंने अभी तक देखा नहीं है कभी, लेकिन हाँ ये जो है मानक भाषा, राष्ट्रभाषा, राजभाषा, उसके बाद संपर्क भाषा, हिंदी की संवैधानिक स्थिति, ये तो डेफिनेटली पढ़ के जाएं आप। देवनागरी लिपि भी आपको पढ़ के जाना ही चाहिए। तो यहाँ से इस जो यूनिट से पाँच से छः क्वेश्चन आते हैं टोटल, ऊपर से नीचे मिला करके, जितना भी है ये पूरा भाषा परिवार से संबंधित हर चीज़, तो पाँच से छः प्रश्न आते हैं। आप अच्छे से इनको समझ के जाइए, अच्छा खासा रोल प्ले करते हैं ये। फिर आता है हिंदी साहित्य का इतिहास। जितना भी इतिहास है टोटल, चाहे जिसको हम हिंदी साहित्य के इतिहास को मुख्य रूप से चार भागों में बांटते हैं, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। जैसे कि तीस प्लस प्रश्न यहाँ से आ जाते हैं आराम से, ठीक है। तो ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। हिंदी साहित्य के इतिहास को आप बहुत अच्छे से समझ के जाएँ, पढ़ के जाएँ। इसके लिए मैं दो तीन बुक बताऊंगी आपको। हिंदी इतिहास, दर, साहित्य इतिहास, दर्शन, विभाजन, काल विभाजन, इतिहास लेखन। यहाँ जो चार पांच प्रवृत्तियों की हमें यहाँ पे रचनाएं मिलती हैं, जैसे रासो साहित्य हो गया, आदिकालीन हिंदी जैन साहित्य, सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य, अमीर खुसरो, विद्यापति, इस बार लौकिक साहित्य। इस बार का जो सितंबर में एग्जाम हुआ था वहाँ से खुसरो की पहेली पूछी पूछी गई थी और विद्यापति की पदावलियों का की कुछ पंक्तियाँ दे दी गई थी और वहाँ से पूछा गया था कि कवि का क्या ये जो है इसमें आशय नहीं है। भावार्थ पूछ लिया जाता है, दो तीन ऐसे दे दिया जाता है, दो तीन स्टेटमेंट आपको दे दिए जाएंगे और पूछा जाएगा कौन सा स्टेटमेंट इस पंक्ति से रिलेटेड नहीं है। तो इस टाइप के प्रश्न आते हैं। और इस पूरे यूनिट से यहाँ से भी आदिकाल से आपको पाँच से छः प्रश्न आ जाते हैं हर जगह से मिला उला के। कवियों का कालक्रम पूछ लिया जाता है, सिद्धों सिद्ध कवि के कालक्रम को पूछ लिया जाता है, जो जैन कवि हैं उनका, नाथ कवि है जो भी है, उन सभी को सभी के कालक्रम को पूछा जाता है। तो आप बेहतरीन ढंग से पढ़ के जाएं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आ जाता है। भक्ति काल से आपको मिनिमम दस प्रश्न आते हैं, मिनिमम बढ़ भी सकता है दस से पंद्रह, लेकिन भक्ति काल से मिनिमम दस से पंद्रह प्रश्न आते हैं। और इसमें तत्कालीन भक्ति के उदय का जो क्या कारण रहा उस ये समझना बेहद इम्पोर्टेंट हो जाता है। तत्कालीन सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक कारण, क्या ऐसा कारण रहा जो समाज पे ऐसे प्रभाव पड़ा और उसकी उसका फलस्वरूप ये हुआ कि भक्ति काल जो है इतने ज़ोर शोर से उभरा पूरे भारत में और जनता पे उसका क्या प्रभाव रहा। क्योंकि जो ये भक्ति काल का जो उदय हुआ ना, समाज के सभी वर्गों में हुआ, चाहे वो उपेक्षित वर्ग थे या फिर आ, समाज के उच्च वर्ग थे, सभी में ये समान रूप से फैला हुआ था। तो आपको ये पढ़ना बेहद ज़रूरी है, सगुन निर्गुण भक्ति और भक्ति काव्य के प्रमुख संप्रदाय जैसे कि राधा वल्लभ संप्रदाय, चैतन्य संप्रदाय संप्रदाय सॉरी चैतन्य महाप्रभु की गौड़ीय संप्रदाय और हरिदासी संप्रदाय, ये सारी चीज़ें। और जो मध्यकालीन भारत में कुछ दार्शनिक विचार उभरे हुए थे वहाँ से आता है, जैसे शंकराचार्य का अद्वैतवाद, द्वैतवाद, शंकराचार्य का द्वैतवाद, मध्वाचार्य का द्वैतवाद। इस बार पूछा गया था, डायरेक्ट पूछ लिया गया था कि द्वैतवाद अद्वैतवाद का सिद्धांत किसका दिया गया है, तो वो है शंकराचार्य का। रामानुजाचार्य, उसके बाद वल्लभाचार्य, निम्बार्काचार्य, इन इन सभी का जो सिद्धांत दिया गया है उनको आपको पढ़ना चाहिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कवियों के कालक्रम को पूछा जाता है, साथ ही किसी कवि का हम क्या किया जाता है, कोई पंक्ति दे दी जाती है और पूछा जाता है किस कवि की ये पंक्तियाँ हैं, या फिर उसका अर्थ पूछ लिया जाता है, तो इसका भी वेटेज अच्छा खासा होता है। आप इसको भी पढ़ते चलिए, समझते चलिए। रीति काल में भी सेम ऐसे ही आता है, लेकिन यहाँ से पाँच से छः प्रश्न आते हैं आपके। और जैसे कि तत्कालीन सामाजिक राजनीतिक आर्थिक स्थिति कैसी रही, रीति सिद्ध, रीतिबद्ध, रीति मुक्त, यही बिल्कुल इसमें बहुत सारे कवि आते हैं। रीति इतर से भी पूछे जाते हैं, आप हर एक पक्ष देखिएगा, हर एक कोने कोने को झांकिएगा। और यहाँ से भी सेम उसी तरह के पूछने का पैटर्न वही है कि कवियों के कालक्रम को पूछा जाता है, चार पांच कवि का नाम दे दिया जाएगा और बोला जाएगा कि इन, इनको कालक्रम से सजाएं, या फिर उसमें ऑप्शन रहता है। सीबीटी मोड में एग्ज़ाम होता ही है, आप सभी को पता होगा। या फिर किसी की पंक्ति दे दी जाती है, उसका अलंकार पूछ लिया जाता है, उसका रस पूछ लिया जाता है, क्योंकि रीतिकाल में ये सारी चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा भारी पड़ी थी रीतिकाल में, जैसे कि काव्य शास्त्र से रिलेटेड काव्य लक्षण, काव्य गुण, काव्य दोष, रस, अलंकार, ये सारी चीज़ें भरी पड़ी थी उन, उनकी रचनाओं में, तो ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। फिर आता है आधुनिक काल। आधुनिक काल हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यहाँ से आपका पंद्रह से बीस क्वेश्चन आ जाते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, हर साल यहाँ से प्रश्न आता है और आपको बहुत ये इंटरेस्टिंग टॉपिक भी है, पढ़ना चाहिए आपको। और इसके बिना तो हमारा एग्ज़ाम निकल ही नहीं सकता, क्योंकि यहीं से सिर्फ पंद्रह बीस क्वेश्चन आ जाते हैं और हमें मतलब हमारा एक आधार बन जाता है हिंदी के लिए। हिंदी गद्य का उद्भव, विकास, भारतेंदु पूर्व हिंदी, और उसके बाद अठारह सौ सत्तावन की क्रांति और सांस्कृतिक पुनर्जागरण, भारतेंदु युग और उनका उन भारतेंदु युग और पत्रकारिता, आधुनिकता की अवधारणा, ये सारी चीज़ें, द्विवेदी द्विवेदी युग और उसके बाद छायावाद। छायावाद से बहुत सारे भर भर के प्रश्न आते हैं हर साल। आपको शुक्ल जी के कथन हमेशा पूछे जाते हैं छायावाद से संबंधित, तो उनको आप पढ़ के जाइएगा। हर साल जितना मैं अभी इस पेपर को समझ पाई हूँ, छायावाद से रिलेटेड उनका कथन ज़रूर पूछा जाता है और कवियों के की रचनाएं पूछी जाती हैं, उनका कालक्रम पूछा जाता है।
उसके बाद आता है प्रगतिवाद। प्रगतिवाद प्रगतिवाद भी सेम हमारे लिए उतना ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। इसमें भी कवियों के कालक्रम को पूछा जाता है, दे दिया जाता है व्यवस्थित रूप से सजाने के लिए और उनकी रचनाओं के कालक्रम को पूछा जाता है। फिर इसमें बहुत सारी प्रगतिवाद से या फिर छायावाद से बहुत सारे कवियों के की जो पंक्तियाँ होती हैं उनके पद को पूछा जाता है, मिलान करने के लिए आ जाता है। इधर पंक्तियाँ दे दी जाएंगी और इधर कवियों के नाम दे दिए जाएंगे और मिलान करने के लिए दिया जाएगा और नीचे ऑप्शन रहता है। इस टाइप के प्रश्न आते हैं। और दो हज़ार वर्ष तक, लेकिन ऐसा नहीं है, आप समकालीन साहित्य भी पढ़िए, पत्रकारिता अभी, ठीक है, समकालीन साहित्य बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कभी कभार आ जाता है और ये भविष्य के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ना चाहिए। और हिंदी साहित्य की गद्य विधाएँ, ये यहाँ से साहित्यिक विधाएँ जो हैं बहुत भर भर के प्रश्न आते हैं। उपन्यास से संबंधित आपके पाँच से छः प्रश्न आ जाते हैं, आ, कहानी से पाँच से छः प्रश्न आ जाते हैं, कभी कभी कम भी होता है, ज़्यादा भी होता है, लेकिन एवरेज जो मैं आपको बता रही हूँ। फिर प्रमुख कहानी आंदोलन, नाटक से तीन चार प्रश्न आते हैं, नाटक से तीन चार प्रश्न आ जाएंगे आपके। उसके बाद एकांकी से रिलेटेड और जो ये विकास के चरण है, लोक रंगमंच, नुक्कड़ नाटक, इन सबसे कथन दिया जाता है और निष्कर्ष पूछा जाता है और दो कथन दिया जाता है और सही गलत मिलान पूछा जाता है कि दोनों सही है या दोनों गलत है। तो इसके लिए आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप इसके विकास को समझे, विकास को पढ़ें, हर इसके स्वरूप को समझे बिना आप इस क्वेश्चन को सही नहीं कर पाएंगे। तो पूरा जो एक डेवलप डेवलपमेंट हुआ है कैसे आज तक कि किसी भी साहित्यिक विधा की आज जो स्थिति है वो कैसे किस कब किस अवस्था में रही और आज तक कैसे पहुंची है, तो उसके लिए आपको ये सारी चीज़ें पढ़नी बहुत ज़रूरी है, तभी आपका क्वेश्चन सही होगा। निबंध से भी क्वेश्चन आते हैं, पूछ लिया जाता है, निबंध का क्रम पूछ लिया जाता है, निबंधकार का क्रम पूछ लिया जाता है, ऐसे निबंधकार का के नाम को दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि कौन सा क्रम सही है, मतलब कालक्रम की दृष्टि से, या फिर निबंध का ही नाम दे दिया जाएगा, निबंध संकलनों का नाम दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि कालक्रम की दृष्टि से पहले कौन किसका संपादन किया गया, पहले किसका प्रकाशन हुआ, ऐसी चीज़ें, ठीक है। रेखा चित्र संस्मरण, इससे भी रिलेटेड दो चार प्रश्न आ ही जाते हैं। लेकिन ये वाला जो पोर्शन है निबंध का, नाटक का, उसके बाद कहानी, उपन्यास, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इससे भर भर के प्रश्न आते हैं, आपको बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। जितने भी निबंध नाटक होते हैं, जितने भी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट हैं, सबका आपको कालक्रम याद रखना पड़ेगा, प्रकाशन वर्ष याद रखना पड़ेगा, उससे संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको भी याद रखना पड़ेगा। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है हमारे लिए कि हम ऊपरी सतही तौर पर पढ़ाई ना करें, किसी भी चीज़ को अगर पढ़ रहे हैं तो गहनता से उसका अध्ययन करना हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है। फिर आता है साहित्य शास्त्र।
इसमें आपको यहाँ से भी जो भारतीय काव्यशास्त्र है यहाँ से लगभग दस प्रश्न आते हैं, प्लस हो सकता है। और जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र है यहाँ से भी दस प्रश्न आते हैं और संख्या बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है, लेकिन एवरेज औसतन यही है कि हाँ दस या दस दस प्रश्न दोनों से आते हैं। इसमें जि, जितने भी हो गए रस, अलंकार, रीति, वक्रोक्ति, ये जो छह संप्रदाय हैं भारतीय काव्य शास्त्र में मेजर, ये पढ़ना पड़ेगा। फिर रस निष्पत्ति से हमेशा साधारणीकरण से, शब्द शक्ति से प्रश्न आते हैं, काव्य गुण, काव्य दोष, फिर काव्य लक्षण से कभी कभार प्रश्न आ जाते हैं, काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन। लेकिन हाँ, हमेशा हर साल इन जो जो ये एरिया है इसको टच किया ही जाता है एनटीए द्वारा, तो आप पढ़ के ज़रूर जाएँ। देखिए, जो मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि साहित्यिक विधाएँ हो गई, हिंदी साहित्य का इतिहास हो गया और बहुत सारे जो चर्चित टॉपिक्स हैं उनको सब सबको ही पढ़ते हैं, लेकिन आपका जो स्कोर बढ़ाएगा ना, ये सारी चीज़ें बढ़ाएंगी। जो सब नहीं पढ़ते हैं वो भी आपको पढ़ना है। काव्य शास्त्र बहुतों को कठिन लगता है, तो ऐसे काम नहीं चलेगा, क्योंकि ये जो दोनों साहित्य काव्य काव्य शास्त्र मिला के दोनों पाश्चात्य और भारतीय बीस प्रश्न आ जाते हैं लगभग। तो आपको ऐसे काम नहीं चलेगा कि हाँ इस चीज़ को आप छोड़ दें। जो सब पढ़ते हैं वो तो पढ़ना ही है, जो सब नहीं पढ़ते हैं उसको भी पढ़ना है, ठीक है। फिर आगे इसके लिए मैं आपको जितने भी यूनिट है सबके लिए मैं एक किताब की किताबों की सूची बताऊंगी, आप जिसको पढ़ के डेफिनेटली है कि आपका वो एग्ज़ाम ज़रूर निकलेगा। आपका एग्ज़ाम ना निकले ऐसा हो ही ना सके, लेकिन बस इतना ही है कि आप उसको ईमानदारी पूर्वक पढ़ें। इसमें कल्पना, फैंटेसी, कॉलरिज का सिद्धांत, वर्ड्सवर्थ का, प्लेटो का सिद्धांत, अरस्तु का सिद्धांत, सारे मतलब हर साल इनसे प्रश्न आते हैं, हर एक एरिया को टच किया जाता है। वैचारिक पृष्ठभूमि में खड़ी बोली आंदोलन, हिंदी नवजागरण, भारतीय नवजागरण, स्वाधीनता आंदोलन, इन सबसे से भी प्रश्न आते हैं हमेशा, ऐसा नहीं है कि नहीं आता है। और सरस्वती जो यहाँ पे नहीं दिया गया है वो बाद में मैं बताऊंगी उसके बारे में। गांधी दर्शन, हिंदी नवजागरण, अंबेडकर दर्शन, लोहिया दर्शन, मार्क्सवाद, मनोविश्लेषणवाद, अस्तित्ववाद। यहाँ से क्या किया जाता है ना, दो स्टेटमेंट दे दिया जाएगा किसी भी एक दर्शन से संबंधित या फिर किसी भी एक विचारधारा से संबंधित, और पूछा जाएगा कि कौन सा ऐसा जो दोनों में से कौन, ये दोनों सही है, दोनों गलत है, या फिर ये पहला सही है दूसरा गलत है, दूसरा सही है पहला गलत है, इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, इन चीज़ों को आप डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, तब तक ऐसे काम नहीं चलेगा। उसके बाद दलित वर्ग स्त्री जो है, आदिवासी है, जो समाज की उपेक्षित समाज के उपेक्षित वर्ग है, जैसे कि दलित स्त्री, उन, उनसे रिलेटेड प्रश्न आते हैं, जैसे कि हिंदी साहित्य में उनसे रिलेटेड क्या क्या कार्य किए गए, कब किस टाइप की विचारधाराएँ उत्पन्न हुई इन सब वर्गों के प्रति। तो ये सारी चीज़ें बिल्कुल इसी तरह पूछी जाती हैं, दो लाइन दे दिया जाता है, पूछा जाता है दोनों सही है दोनों गलत है, इस टाइप के प्रश्न आते हैं। हिंदी कविता, यहाँ से तो मतलब हर साल ये जो यूनिट फाइव है, इकाई फाइव, उसके बाद सिक्स, सेवन, एट, जो भी रचनाएँ शामिल हैं, उन रचनाओं को आप बहुत अच्छे से समझिएगा, ठीक है, क्योंकि ये एक आ, मतलब यहाँ से कुल मिला के हम अगर चलें तो जितना भी आ, हमारे चाहे वो कविताएँ हो गई, चाहे वो उपन्यास, चाहे वो कवि कहानी, निबंध, जो भी शामिल है, चाहे जो भी कथेतर गद्य साहित्य है, उन सभी को आप मिला लें तो तीस प्रश्न आते हैं। जो भी मैं बता रही हूँ आपको, ये जो नाम नाम जो है ना कि हाँ किसकी कौन सी रचना है यहाँ पे कविताओं में या फिर उपन्यास में या फिर हिंदी कहानी, इन सब के कालक्रम को या फिर निबंध जो भी है, इन सब के कालक्रम को अगर आप याद कर लेते हैं, उन सब सारी चीज़ों को याद कर लेते हैं, यहाँ से तीस प्रश्न आ जाते हैं रचनाओं से। पृथ्वीराज रासो से हर साल प्रश्न आता है, इसके इसके रचना विधान के बारे में पूछ लिया जाता है या फिर कोई एक पंक्ति दे के पूछ ली जाती है। रेवा तट के बारे में इस बार सितंबर में प्रश्न आया था। अमीर खुसरो की पहेली आई हुई थी, पूछा गया था। विद्यापति की पदावली भी आई हुई, पदावली में से भी कुछ पद दिए गए थे और पूछा गया था कि इसमें से क्या है जो कवि का आशय नहीं है। कबीर का जो है हर साल पूछा जाता है, सितंबर में भी पूछा गया था इस साल 2022 में। 160 से लेके 209 तक का जो पद है वो आपको पढ़ना पड़ेगा और ये आ, किसी का भी मत उठा लीजिएगा आप, जो हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा संपादित है वही रचना लीजिएगा आप। जैसे कि इसमें विद्यापति की पदावली है, आ, ये नगेंद्र नहीं होगा, नर, ये नरेंद्र होगा, नरेंद्र झा, शायद नरेंद्र झा ही होगा, ये नगेंद्र नहीं होगा। तो ये जो है इनका पद संख्या एक सौ एक से पच्चीस तक। उसके बाद जो रामचंद्र शुक्ल द्वारा संपादित है नागमती वियोग खंड पूरा पढ़ना है, इससे प्रश्न आते हैं, इस साल भी आया हुआ था 2022 में। फिर भ्रमर गीत जो सूर सूरदास का है, रामचंद्र शुक्ल द्वारा संपादित, पद संख्या इक्कीस से लेकर सत्तर तक, इससे भी हर साल प्रश्न आता है। मैं बोल रही हूँ ना, जो भी इसमें रचना में शामिल है उससे डेफिनेट डेफिनेटली आता ही आता है। हर एक कोने को झांका जाता है। ये नहीं कि तुलसीदास के रामचरित उत्तरकांड से नहीं पूछेंगे, पूछा जाता है। बिहारी सतसई से नहीं पूछेंगे, पूछा जाता है एक से लेकर पचास तक पूछा जाता है। इसमें ज़्यादातर रस अलंकार ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। फिर विश्वनाथ मिश्र की कवित जो है, घनानंद का कवित जो है, ये इनके द्वारा संपादित ही पढ़िएगा, कोई और मत उठा लीजिएगा। एक संख्या, कवित संख्या एक से लेकर तीस तक, मीरा की जो पदावली है वहाँ से प्रारंभ से बीस, विश्वनाथ त्रिपाठी द्वारा जो संपादित है वहीं। फिर हरिऔध जी की जो प्रिय प्रवास है उसको पढ़ना पड़ेगा, महाकाव्य है ये। और उसके बाद मैथिली शरण गुप्त की भारत भारती, साकेत नवम वर्ग, जयशंकर प्रसाद की कामायनी, कामायनी से हर साल प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें जो तीन सर्ग है, कुल मिला के पंद्रह सर्ग दिए गए हैं कामायनी में, जिसमें से तीन सर्ग हमें पढ़ना है, लज्जा, ईड़ा और श्रद्धा सर्ग। बाकी हमें बारह सर्ग नहीं पढ़ने हैं, इन्हीं तीन सर्ग को अच्छे से समझना है। और बाकी कामायनी के बारे में जो डिटेल है, इन बाकी जो बारह सर्ग है उनको छोड़ के, हाँ मुख्य मुख्य चीज़ें पूछी जाती है कि किस सर्ग में मेन चीज़ क्या है, लेकिन डिटेल में इसके अंदर नहीं जाया जाता। लेकिन कामायनी का जो भी अवधारणा है, कामायनी का जो भी स्वरूप है, उसको समझे बिना ये इसमें इसका क्वेश्चन सही नहीं हो पाएगा। इस बार जो है पंद्रह सर्ग दिया गया है इसमें, जिसमें से चार सर्गों के नाम दिए गए थे सितंबर में, और पूछा गया था कि कौन सा ये जो है ऐसे ऐसे करके दिया गया था और पूछा गया था कि कौन सा क्रम जो है सही है। तो आपको एक से लेके पंद्रह तक के सर्गों को याद कर लेना चाहिए एकदम लाइन से कि हाँ कौन पहले प्रथम सर्ग कौन सा है, द्वितीय सर्ग कौन सा है, ऐसे। फिर आंसू से भी हर साल प्रश्न आते हैं। निराला की राम शक्ति पूजा है, इससे रिलेटेड हमेशा क्वेश्चन आते रहते हैं राम शक्ति पूजा। फिर सरोज स्मृति से प्रश्न भी आते हैं, मतलब निराला की जितनी भी रचनाएं शामिल है इससे एक दो प्रश्न आने ही आने हैं। ये सारी रचनाएं निराला की हैं, जागो फिर एक बार, जूही की कली। फिर सुमित्रा नंदन पंत, यहाँ से भी प्रश्न आते हैं, परिवर्तन, प्रथम रश्मि, जितनी जितने भी रचनाएं शामिल हैं इसमें हर एक रचना से प्रश्न आता है। ये मत सोचिएगा कि ये ना पढ़ूँ तो काम चल जाएगा, ऐसा नहीं है। ये जो द्रुत झरो जगत के जीर्ण पत्र, ये भी पंत जी का ही है, ये महादेवी वर्मा का नहीं है, सॉरी ये महादेवी वर्मा का नहीं है, ये भी पंत जी का ही है। महादेवी वर्मा वर्मा की जो रचनाएं शामिल है, बीन भी हूँ मैं, रागनी भी हूँ मैं, नीर भरी दुख की बदली, फिर विकल विकल है प्राण मेरे, यह मंदिर का दीप इसे नीरव जलने दो। ये इनसे रिलेटेड हर साल क्वेश्चन आते हैं महादेवी वर्मा से रिलेटेड। अब मैं क्या ही बोलूँ, मतलब कोई ऐसा सिलेबस में रचना ऐसा नहीं है जिससे प्रश्न नहीं आते। जिससे नहीं आते हैं उसके बारे में बताऊंगी कि हाँ कभी कभार हो गया तो आ गया अपवाद स्वरूप, लेकिन इस इन सारी चीज़ों से मोस्टली आने ही आने हैं। ऐसा नहीं है कि आप इनको छोड़ के आगे बढ़ेंगे। और उसके बाद रामधारी सिंह दिनकर जी का उर्वशी तृतीय अंक, रश्मि रथी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नागा अर्जुन का कालिदास, खुरदुरे पैर, इसमें इन सारी चीज़ों में से कैसे आता है ना, जैसे कि कोई भी यूनिट फाइव हो गया या फिर हम यूनिट फाइव से लेके यूनिट टेन तक जो भी है वहाँ आपकी जो भी रचनाएँ शामिल हैं उनका क्रम पूछ लिया जाता है। जैसे कविताएँ हैं ये सारी, तो कविताओं का का नाम दे दिया जाएगा, फिर पूछा जाएगा कौन सा क्रम सही है, या फिर पूछ लिया जाएगा कि कौन सा कविता जो है किस वर्ष प्रकाशित हुआ। फिर रचनाकार के नाम दे दिए जाएंगे इधर, फिर रचना के इन सारी जो ये जो सारी रचनाएं शामिल हैं इसमें से अंदर से जो है काव्य की पंक्तियाँ पूछ ली जाती है। इधर काव्य की पंक्तियाँ दे दी जाएंगी और मिलान करने के लिए दिया जाएगा कि कौन आ, किस कवि की कौन सी पंक्तियाँ हैं, ऐसे आता है। तो आपको डिटेल में अंदर जाकर पढ़ना पड़ेगा। आप इसके लिए आप इंटरनेट का सहारा ले सकते हैं। इंटरनेट पर लगभग लगभग सभी कविताएँ अवेलेबल हैं। फिर अज्ञेय जी की जो है कल की बाजरे की, यह दीप अकेला, हरी घास पर क्षण भरा, साधे बिना कितनी नाव में कितनी बार, इससे रिलेटेड हर साल प्रश्न आते हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं कि जितनी भी रचनाएं हैं उनसे रिलेटेड ये प्रश्न ज़रूर आता है कि कौन सी रचना को कौन सा सम्मान दिया गया है, जैसे कि किस रचनाकार को किस सम्मान से सम्मानित किया गया है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना के लिए दिया गया है, या फिर साहित्य अकादमी पुरस्कार वगैरह वगैरह। तो ये सारी हर चीज़ डिटेल में पढ़ना पड़ेगा आपको, तभी आप, क्योंकि ऊपर ऊपर से सभी कोई पढ़ लेते हैं और जब तक डिटेल में आप नहीं पढ़ेंगे जेआरएफ होना मुश्किल है। नेट हो भी जाए तो जेआरएफ होना मुश्किल है। भवानी प्रसाद मिश्र की गीत फरोज, सतपुड़ा के जंगल, मुक्ति बोध की जो है भूल गलती, ब्रह्म राक्षस अंधेरे में, इससे रिलेटेड अंधेरे से रिलेटेड हमेशा आती है, भूल गलती से भी पंक्तियाँ दे दी जाती हैं, उसका अर्थ पूछा जाता है। धूमिल के नक्सलबाड़ी, उससे रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट तथ्य है उन, उनको पूछा जाता है। अकाल दर्शन, रोटी और संसद। फिर आता है उपन्यास हमारा। उपन्यास में जो है इस साल भी परीक्षा गुरु से प्रश्न आया था, देवरानी जेठानी से प्रश्न आया था, गोदान के कथनों से प्रश्न आते हैं अक्सर। गोदान के हर एक कथन जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट कथन है रट लीजिएगा। उपन्यासों और उपन्यास कहानियों में ऐसा होता है और नाटक में कि आपको स्टेटमेंट दे दिया जाता है किसी भी उपन्यास का, या फिर उपन्यास या फिर नाटक जो भी है या फिर कहानी का, और इधर पात्रों के नाम दे दिए जाते हैं और पूछा जाता है कि कौन सा स्टेटमेंट है जो किस पात्र का दिया गया है, और नीचे ऑप्शन होता है। तो इस टाइप के प्रश्न आते हैं। या फिर कोई इम्पोर्टेंट तथ्य हो गया, फैक्ट हो गया जो उससे रिलेटेड पूछा जाता है कि इस उपन्यास की ऐसी कौन सी चीज़ है, चार पांच लाइन दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा इस उपन्यास से रिलेटेड कौन सी बात सही नहीं है, ये इस इस उपन्यास के संदर्भ में कौन सी लाइन गलत है, इस टाइप से प्रश्न आ जाते हैं। लाला श्रीनिवास दास की परीक्षा गुरु, ये इससे हर साल क्वेश्चन आता है। गोदान, शेखर एक जीवनी, यहाँ से भी प्रश्न आना है। वाणभट्ट की आत्मकथा, मैं मैला आंचल, यहाँ से हर साल प्रश्न आते हैं। झूठा सच, मानस का हंस, तमस।
ये बहुत हाईलाइटेड टॉपिक है। ये सारी चीज़ें जितनी भी रचनाएं शामिल है, चाहे वो गद हो या पद हो, सबको आपको डिटेल में पढ़ना है, तब आपका जेआरएफ आराम से पहली दफ़ा में ही हो जाएगा। राग दरबारी श्रीलाल शुक्ल जी का, कृष्णा सोबती की ज़िंदगी नामा, मनु भंडारी की आपका बंटी, धरती धन ना अपना, आपका भंडारी से तो मतलब लिख के रखता है ना कि सॉरी आपका बंटी से हमेशा मतलब ऐसा है ना कि प्रश्न आपके डेफिनेटली आएंगे ही आएंगे, चाहे घुमा के ऐसे या फिर वैसे। निश्चित है, सर्टेन है, एकदम डिसाइडेड है कि इससे प्रश्न हर साल आएगा। तो इसका हाँ इसको आप पढ़ के जाइएगा। धरती न धन धन ना अपना, जगदीश चंद्र माथुर सॉरी जगदीश चंद्र जी का। तो ये हर एक रचना को आप पढ़िएगा डिटेल में। फिर हिंदी कहानी में आ जाता है राजेंद्र बाला घोष, बंग महिला जिनको बोलते हैं, चंद्रदेव से मेरी बातें दुलाई वाली, इन इस इस कहानी से तो हमेशा प्रश्न आते हैं। फिर एक टोकरी मिट्टी माधवराव सप्रे का, उसके बाद सुभद्रा कुमारी चौहान की राही, प्रेमचंद का ईदगाह, दुनिया का अनमोल रत्न, कानों में कंगना से रिलेटेड प्रश्न आते हैं। मैं आपको कहानी बताऊंगी जिस कहानी के अंदर से स्टेटमेंट या फिर कहानी के बारे में फैक्ट पूछा जाता है, उसने कहा था से हर साल प्रश्न आता है, इसको पूरा डिटेल में पढ़िएगा। आकाशदीप से हर साल प्रश्न आता है, जैनेन्द्र अपना अपना भाग्य से प्रश्न आता है, तीसरी कसम लाल पान की बेगम, यहाँ से निश्चित प्रश्न आएंगे। गैंग्रीन अज्ञेय जी का, जिसको रोज भी नाम दिया जाता है, एक नाम और है इनका रोज, तो इससे प्रश्न आता है। कोसी का घटवार, यहाँ से भी हर साल प्रश्न आता है। उसके बाद भीम साहनी का सॉरी भीष्म साहनी का अमृतसर आ गया, चीफ की दावत, सिक्का बदल गया, इंस्पेक्टर माता दीन चांद पे, ये सारी कहानियाँ जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इसको बेहतर तरीके से पढ़ के जाइएगा, इससे निश्चित है कि क्वेश्चन आते हैं। राजा निर्वंशिया से हर साल प्रश्न आते हैं, यहाँ से फिक्स रहता है कि एक प्रश्न मिनिमम आएगा ही। परिंदे से भी क्वेश्चन आते हैं, इससे रिलेटेड कभी कभी प्रश्न आ जाता है, लेकिन इस साल आया हुआ था तो मैं बोल रही हूँ जितनी भी शामिल रचनाएं हैं सबको पढ़िएगा। नाटक से भी हर साल पाँच से छः प्रश्न आ जाते हैं। अंधेरी नगरी से आते ही आते हैं, भारत दुर्दशा, स्टेटमेंट दे दिया जाता है, पूछता पूछा जाता है इसमें से किस पात्र का ये स्टेटमेंट है, कथन दे दिए जाते हैं, या फिर चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामी, जयशंकर प्रसाद की जो तीनों ये नाटक है, इससे रिलेटेड हमेशा स्टेट कथन बेस्ड, कथन आधारित प्रश्न आते हैं कि किस पात्र का ये कथन है। और इससे रिलेटेड जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनसे भी प्रश्न आते हैं, तो आप इसको छोड़िएगा मत, हर एक प्रश्न को याद करते रहिएगा। अगर आपको एग्ज़ाम की दृष्टि से है कि नहीं हमको निकाल लेना है प्रथम प्रयास में, तो जितनी भी रचनाएं हैं, सीधा शब्दों में मैं बोलूँ, जितनी भी रचनाएं हैं उसको आप सबको समझिएगा, डिटेल में पढ़िएगा। तीस प्लस आपके क्वेश्चन ऐसे ही सही हो जाएंगे। तो आप SYLLABUS में शामिल रचनाओं को मत छोड़िएगा। अंधा युग से रिलेटेड हर साल प्रश्न आना ही आना है, एक प्रश्न आना ही आना है, फिक्स रहता है। सिंदूर की होली इस बार आया था, आधु आधे अधूरे आषाढ़ का दिन, बहुत ये जो है चर्चित नाटक है। ये सारे जो नाटक है बहुत महत्वपूर्ण है और बहुत प्रासंगिक है। फिर इसे आगरा बाज़ार से कभी कभार क्वेश्चन आता है, कभी नहीं आया, आया आया नहीं आया। फिर बकरी से हमेशा प्रश्न आता है। एक और द्रोणाचार्य इस बार आया हुआ था कि इसमें जितने भी पात्र हैं, इधर पात्रों के नाम दिए गए थे, इधर स्टेटमेंट था कि इसमें जो है किसका स्टेटमेंट है, या फिर दो चार स्टेटमेंट दिया गया था और बोला गया था कि हाँ इसमें से द्रोणाचार्य का कौन सा स्टेटमेंट नहीं, सॉरी हाँ द्रोणाचार्य का कौन सा स्टेटमेंट नहीं है। उसके बाद मनु भंडारी का महाभोज, यहाँ से भी प्रश्न आते हैं। अंजू देवी, ये भी सॉरी हाँ अंजू देवी नहीं है, ये अंजू दीदी है, ठीक है, अंजू दीदी है, ये गलत है अंजू देवी। उपेंद्र नाथ अश्क का जो है नाटक ही है, अंजू दीदी है। फिर अंजू दीदी। फिर निबंध से किस टाइप के प्रश्न आते हैं, इसमें क्या होता है ना कि कोई पूछ लिया जाता है कि ये जो निबंध है किस निबंध संग्रह में संकलित है, जैसे कि शिव शंभू के चिट्ठे, इससे रिलेटेड इसमें जो चीज़ें दी गई हैं, शिव मूर्ति जो इसमें है कि हाँ जो है निबंधकार क्या इसमें कहना चाहता है, या फिर इस निबंधकार इस निबंध का इसमें क्या जो है इस निबंध से आशय नहीं है, या फिर शिव शंभू के चिट्ठे इस पर पूछा गया था कि किस पर आधारित है ये ये निबंध और क्या-क्या उसमें चीज़ें दी गई हैं। फिर आता है जैसे कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, कविता क्या है, इस टाइप के जो प्रश्न पूछे जाते हैं कि हाँ शुक्ल जी के किस निबंध संग्रह में ये संकलित है, नाखून क्यों बढ़ते हैं। पिछली बार भी क्वेश्चन आया था 2021 में, इस बार भी आया हुआ था कि किस निबंध संग्रह में संकलित है संकलित है। आ, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, इससे भी प्रश्न हर साल आते हैं। मजदूरी और प्रेम उत्तर फाल्गुनी के आसपास, बहुत अच्छे अच्छे निबंध है और आपको पढ़ना चाहिए। उठ जाग मुसाफिर, नामवर सिंह का संस्कृति और सौंदर्य, बहुत बढ़िया बढ़िया निबंध है, आपको पढ़ना चाहिए। फिर आत्मकथा जीवनी, माटी की मूर्तें, ये ठकुरी बाबा, ठकुरी बाबा है, ठाकुरी बाबा नहीं है। और मुर्दहिया, ये एक आत्मकथा है। प्रेमचंद्र घर में जीवनी है, एक कहानी यह भी, ये भी एक आम आत्मकथा है। क्या भूलूँ क्या याद करूँ, ये भी आत्मकथा है। आवारा मसीहा जीवनी है। आप हुदरी आत्मकथा है। ये व्यंग्यात्मक कहानी के रूप में है। जामुन का पेड़ और भोला राम का जीव व्यंग्यात्मक व्यंग्य किया गया है हमारा जो शासन प्रणाली है उस पर। ये बहुत दिल को छू देने वाली रचनाएं हैं, आप पढ़िएगा इनको, बहुत मार्मिक कहानी है इसकी।
एक साहित्यिक की डायरी ये मुक्तिबोध की है और संस्कृति के चार अध्याय, ये निबंध टाइप की जो, ये दोनों जो रचनाएँ हैं निबंध टाइप से है, निबंध के प्रकार जैसे है, लगता है कि हाँ निबंध ही है। मेरी तिब्बत यात्रा यात्रा संस्मरण है और ये और याद रहेगा, ये भी आत्मा सॉरी यात्रा संस्मरण ही है। अब आते हैं, बात करते हैं किताबों पे। तो मैं आपको कोई ऐसा किताब नहीं बताऊंगी जो जिसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का संकलन हो और आप उसको ऊपरी ऊपरी सतही रूप से रट लें और एग्ज़ाम में बैठ जाए, ऐसा कुछ नहीं है। मैं जो भी किताबें बताऊंगी सब डिस्क्रिप्टिव है, वर्णनात्मक है, आपको अच्छे से गहनता से अध्ययन करनी पड़ेगी और तब आप किसी भी एग्ज़ाम में बैठेंगे तो आपके लिए कोई सा भी टॉप टॉपिक या फिर कोई भी प्रश्न आपको मुश्किल नहीं लगेगा, आप आराम से उस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। सबसे पहले हिंदी इतिहास के लिए, हिंदी साहित्य के इतिहास के लिए शुक्ल जी का साहित्य, हिंदी साहित्य का इतिहास, फिर डॉक्टर नगेंद्र का इतिहास जो है इसको भी लेना है आपको। फिर ये ये तीनों जो है आपको, ये जो है तीनों हिंदी साहित्य के इतिहास के लिए बेहद ज़रूरी है, आप पढ़ लीजिएगा। और हिंदी का कब कैसे विकास हुआ और क्या आज तक ये आज का जो स्वरूप है कैसे आया, ये सब इन इन तीन किताबों में आपको मिल जाएगा। फिर काव्य शास्त्र के लिए डॉक्टर भगीरथ मिश्र का एक लीजिएगा, भारतीय काव्य शास्त्र और एक पाश्चात्य काव्य शास्त्र, ठीक है। बहुत बढ़िया बढ़िया ये किताबें हैं स्टैंडर्ड लेवल की। फिर काव्य शास्त्र के लिए एक पाश्चात्य काव्य शास्त्र सत्यदेव मिश्र की जो किताब आती है काव्य शास्त्र, पाश्चात्य काव्य शास्त्र अधुनातन संदर्भ, इसको इसको ज़रूर पढ़िएगा आप। किसी भी किताब को मत छोड़िएगा अगर आप चाहते हैं कि हाँ आपका कोई भी एग्ज़ाम लटके नहीं हिंदी साहित्य से संबंधित। फिर आता है हरदेव बाहरी की एक किताब आती है हिंदी भाषा, ये प्रथम यूनिट से रिलेटेड दोनों हैं। हिंदी भाषा, इसमें हिंदी चाहे वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, हिंदी शब्द अर्थ प्रयोग, व्याकरण का जो उसमें पोर्शन है उससे रिलेटेड ये सारी किताबें, ये जो दोनों किताबें हैं आप इनको लीजिएगा, पढ़िएगा, आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। इसके बाद अगर आप जेआरएफ करते हैं या फिर जेआरएफ के लिए आप अपने पूरे तरीके से प्रतिबद्ध हैं कि हाँ हमको करना ही है, तो आगे के लिए, फ्यूचर के लिए, ताकि बाद में आपको एडमिशन लेने में जेआरएफ से के थ्रू कोई दिक्कत ना हो, विनय मोहन शर्मा की एक शोध प्रविधि किताब आती है, इसमें हिंदी से भी रिलेटेड शोध जो हुए हैं वो सारी चीज़ें दी गई हैं कि अब तक हिंदी से रिलेटेड किस यूनिवर्सिटी में किस टाइप के आ, किस किस टॉपिक पे रिसर्च हुआ है। थोड़ी पुरानी बुक है लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है। फिर व्याकरण में एक और आता है, आप डॉक्टर महिया की बुक ले सकते हैं, व्याकरण माला, ठीक है। उसके बाद या फिर उनका जो एक बृहद व्याकरण कोश है वो भी ले सकते हैं। फिर दृष्टि की एक बुक आती है हिंदी साहित्य, ठीक है।
दृष्टि की एक बुक आती है हिंदी साहित्य, आप इसको लीजिएगा। ये एक समरी टाइप से है, जितना भी आप पढ़ेंगे ना, ये सारी जो बुक किताबें हैं, जितना भी आप पढ़ेंगे उन सभी का निचोड़ है इसमें। क्विक रिवीजन के लिए सही है। जब आप एग्ज़ाम में पढ़, एग्ज़ाम तक हर चीज़ों को पढ़ चुके होंगे, समझ चुके होंगे, तो जब कुछ ही दिन बचे होते हैं तो ये क्विक रिवीजन के लिए बहुत ज़्यादा सही बुक है। ये बाद में लीजिएगा, बाद में आप इसको पढ़िएगा। शुरू शुरू में इन सारी किताबों को पढ़िए, अपना आधार मजबूत कीजिए, अपनी नींव मजबूत कीजिए, उसके बाद इसको पढ़िएगा तो ठीक है। बहुत सारे बच्चे इसी को बस ले लेते हैं और पढ़ते रहते हैं, तो उनकी जो तैयारी है वो सतही लेवल पे होती है, सतही स्तर पे होती है। गहनता से पढ़ने पे ही हमारा फ्यूचर बन पाएगा, ऐसे नहीं। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।